मैं कहता हूँ यूएसए की आईडी बना के उस पर काम करना स्टार्ट कर दो। Facebook तो हर कोई यूज़ करता है, लेकिन किसी को पता ही नहीं है कि Facebook यूज़ करने पे हमें पैसे मिलते हैं और वो वाली जो हम Facebook यूज़ करते हैं उसके अंदर जो आईडी लॉगिन होती है वो यूएसए की होती है। मुझे बहुत ज़्यादा दोस्तों ने यही मतलब कमेंट्स किए थे कि tariq भाई हमें यूएसए की आईडी बनाना सिखा दें। सिर्फ तीन स्टेप के अंदर आज मैं आपको यूएसए की आईडी बनाना सिखाऊंगा। अगर आप यूएसए की आईडी बना लेते हैं, उसके ऊपर अगर आप काम करते हैं तो आपको जो बेनिफिट्स होंगे वो भी सुन लें। वीडियो आपको अच्छी लगे लाइक बाद में करना है, कमेंट बाद में करना है, सब्सक्राइब बाद में करना है, लेकिन अगर आप यूएसए की आईडी बना लेते हैं और उसके ऊपर आप अपलोडिंग करते हैं कोई भी सिंपल सी पोस्ट है, तो आपको एक ऐसा बोनस भी मिल सकता है जिसके अंदर आप तीस हज़ार डॉलर कमा सकते हैं। यकीनन आप परफॉर्मेंस बोनस तो आपने सुना ही होगा, तो अगर आप यूएसए की आईडी होगी तभी आपको परफॉर्मेंस बोनस मिलेगा। दूसरी बात, अगर आप यूएसए की आईडी को ही यूज़ करते हैं तो उसके ऊपर आपको एड्स और रील्स का ऑप्शन बहुत आसानी से मिल जाएगा और आप इजीली Facebook से पैसे कमाना स्टार्ट कर देंगे। तो बिल्कुल तीन सिंपल से स्टेप है, आपने सिर्फ इनको फॉलो करना है और मेरे बताए हुए तरीके को यूज़ करना है, तो आप भी अपने मोबाइल पे यूएसए की आईडी क्रिएट कर सकते हैं। तो इसके लिए कौन से वो तीन स्टेप है, कौन कौन सी चीज़ें रिक्वायर्ड है, ये सारी चीज़ें आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि ये मतलब ये मेथड वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा, और चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब भी आप कर सकते हैं। बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे।
तो हम आ गए मोबाइल की स्क्रीन पे। तो यहाँ पे आने के बाद सबसे पहला काम आपने क्या करना है, आपने प्ले स्टोर से एक वीपीएन डाउनलोड करना है। वीपीएन आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो मैं बता रहा हूँ ये हंड्रेड परसेंट वर्क कर रहा है। तो इसका नाम है टमाटो वीपीएन। यहाँ पे ये देख लें कुछ इस तरह का इसका आइकॉन होगा और इस तरह आपने इसको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपने सिंपल इसको ओपन कर लेना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपके सामने ये रेटिंग मांगेगा, आपने इसको डिक्लाइन कर देना है और उसके बाद इसको गो पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप गो पे क्लिक करेंगे तो ये कनेक्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। सबसे पहले ये किसी अननोन सर्वर पे कनेक्ट होगा, तो आपने क्या करना है, जैसे ही ये कनेक्ट हो जाए तो ऊपर आपको एक मतलब फ्लैग नज़र आ रहा है, ये ऊपर मैं आपको हाईलाइट भी कर देता हूँ। यहाँ पे आपने यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने बहुत ज़्यादा कंट्रीज़ आ जाएंगी जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो आपने क्या करना है, यूनाइटेड स्टेट की कोई भी सिटीज़ का आपने यहाँ से सर्वर कनेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे लॉस एंजलिस का कर रहा हूँ। यहाँ पे ये देखें मैंने इस पर क्लिक किया है, उसके बाद ये दोबारा रिकनेक्ट होना स्टार्ट हो गया, तो ये कनेक्ट हो चुका है। अब आपने दूसरा काम क्या करना है, आपने ब्राउज़र पे आना है, फिर गूगल ब्राउज़र पे आ जाए या किसी भी ब्राउज़र पे आ जाए, तो आपने यहाँ पे आउटलुक का ऑप्शन सर्च कर लेना है। यहाँ पे आउटलुक पे आ जाएंगे आप। जैसे आप आउटलुक पे आएंगे, यहाँ पे आपने एक साइन अप का ऑप्शन नज़र आ रहा है आपको यहाँ पे, ये बिल्कुल बार के नीचे, तो आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आउटलुक की ईमेल खुल के आ जाएगी। आपने यहाँ पे सबसे पहले साइन अप करना है। साइन अप करते वक्त आपने अपना वीपीएन कनेक्ट रखना है क्योंकि आपने यूनाइटेड स्टेट का ईमेल बनाना है, ठीक है। तो उसके बाद आपने क्रिएट फ्री अकाउंट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्रिएट फ्री अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपने एक ईमेल की इंफॉर्मेशन पुट करनी होगी। तो यहाँ पे ये देख लें, आपने सिंपल क्या करना है, यहाँ पे कोई भी आप अपना नाम रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अपना नाम रख देता हूँ tariq यूएसए। चूँकि हम यूएसए की आईडी और यूएसए का ही मतलब ईमेल बनाना चाहते हैं तो मैं इसको आपको सिर्फ दिखाने के लिए नाम रख रहा हूँ। आपने अपनी मर्ज़ी से कोई भी नाम रख सकते हैं, कोई मसला नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये देख लें tariq यूएसए डबल फाइव मैंने रख दिया और उसके बाद मैंने इसको नेक्स्ट किया है। नेक्स्ट करने के बाद पासवर्ड आपने लगा देना है। मैं अपनी मर्ज़ी का पासवर्ड लगा देता हूँ और उसके बाद आपने सिंपल नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद आपने यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम लिखना है और सेकंड नेम लिखना है। नाम आप कोई भी लिख सकते हैं, लेकिन कोशिश ये करें कि नाम अपना ओरिजिनल रखें जो कि आपके डॉक्यूमेंट्स पे है। तो उसके बाद आपने नेक्स्ट करें। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने यूनाइटेड स्टेट कंट्री शो हो रही है, आपने इसको ही रहने देना है। अगर आपके पास Pakistan या कोई और कंट्री शो हो तो आपने ईमेल क्रिएट नहीं करना। उसके बाद आपने यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेनी है। जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है आपने वो सिलेक्ट कर लेनी है। सिलेक्ट करने के बाद आपने सिंपल क्या करना है, आपने इसको नेक्स्ट कर देना है। तो जैसे ही आप इसको नेक्स्ट करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपकी ईमेल क्रिएट होना स्टार्ट हो चुकी है। ये आपके एक से दो मिनट लेगी और उसके बाद आपकी ईमेल क्रिएट होना स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन उसके बाद आपने यहाँ पे थोड़ी सी वेरिफिकेशन देनी है। बिल्कुल दो तीन स्टेप होते हैं, आपने इनको क्लिक करना है, ठीक है। आपने सिर्फ इसको डायरेक्शन बतानी है कि ये किस डायरेक्शन में है, जिस डायरेक्शन में आपको मतलब इशारा जा रहा है वही डायरेक्शन में आपने इसका मुंह कर देना है। या दो से तीन दफ़ा आपको करना पड़ेगा। उसके बाद आपकी वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगी। वेरिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद आपने सिंपल कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद आपकी ईमेल ओपन होके आ जाएगी जो कि हमने अभी बनाई है। ये जो ईमेल हमने बनाई है ये हमने यूएसए की बनाई है। इसके ऊपर आप अपना टिकटॉक अकाउंट भी बना सकते हैं और अपनी Facebook आईडी भी बना सकते हैं। तो आपने डू नॉट शो अगेन पे क्लिक करने के बाद इसको येस कर देना है या नो कर देना है, कोई मसला नहीं है इसके बाद। तो यहाँ पे ये देखें ये हमारी ईमेल बन चुकी है। अब आपने नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, आपने क्या करना है, आपने वापस आना है अपने प्ले स्टोर के अंदर। मैं इसको ओपन करके भी दिखा देता हूँ। ये देखें ये हमारी ईमेल ओपन होके आ चुकी है, अभी अभी हमने क्रिएट किया है। मैं वापस आ गया हूँ। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने प्ले स्टोर पर वापस आना है। प्ले स्टोर पर वापस आने के बाद आपने यहाँ पे Facebook लाइट को डाउनलोड कर लेना है। तो मैं Facebook लाइट यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ ताकि आपको दिखा सकूँ। यहाँ पे ये जैसे ही मैं आया हूँ, आपने ओरिजिनल Facebook यूज़ नहीं करनी, आपने Facebook लाइट ही यूज़ करनी है। तो यहाँ पे Facebook लाइट के अंदर आ गए, आपने सिंपल इसको ओपन कर लेना है। मेरे पास पहले ही डाउनलोड है। जैसे ही आप ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपने क्या करना होगा, एक नई Facebook आईडी बनानी होगी। अगर इससे पहले आपके पास Facebook लाइट में कोई आईडी ये ओपन है या आपके पास पहले ही बनी हुई थी तो आपने Facebook लाइट को दोबारा डिलीट करके अनइंस्टॉल करके मतलब दोबारा आपने डाउनलोड करनी ये ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने अपना नाम लिखना है। नाम लिखने के बाद यहाँ पे आपके सामने एक ऑप्शन आ रहा है मोबाइल का, तो आपने मोबाइल पे नहीं जाना, नीचे आपको एक और ऑप्शन आ रहा है साइन अप विद ईमेल, तो आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका ये ईमेल मांगेंगे। तो ये ईमेल पहले लगा हुआ है मेरा, मैं इसको रिमूव कर देता हूँ, ठीक है। रिमूव करने के बाद मैं यहाँ पे पुट करूँगा वही ईमेल जो हमने अभी बनाया हुआ है, ठीक है, tariq U S A double five, ठीक है।
आउटलुक का ईमेल है। उसके बाद हमने क्या करना है, हमने नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आपने अपनी ओरिजिनल रखनी है जो कि आपके किसी भी डॉक्यूमेंट्स पे लगी हुई हो, क्योंकि कल को अगर हमारी आईडी डिसेबल होती है तो हम उसको रिकवर करने में आसानी हो सके। तो उसके बाद आपने इसको सिंपल नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद आपने मेल सेलेक्ट करना है, फीमेल है जो भी आप हैं उसको सेलेक्ट कर दें। उसके बाद आपने अपना पासवर्ड रख के इसको साइन अप पे क्लिक कर देना है। जैसे आप साइन अप पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए इसने हमारा नाम एक्सेप्ट नहीं किया। आपने क्या करना है, आपने नाम अपना दोबारा चेंज कर देना है। मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए यहाँ पे अपना नाम दोबारा लिख रहा हूँ, tariq अली लिख देता हूँ और उसके बाद सिंपल मैं इसको नेक्स्ट करूँगा। नेक्स्ट करने के बाद अब ये हमारी आईडी क्रिएट हो जाएगी और हमारी आईडी बन जाएगी। तो ये कि tariq अली के नाम से आईडी बन चुकी है। हम सिंपल इसको ओके करेंगे और ओके करने के बाद इसको आप लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आपका ये कोड मांगेगा जो कि आपको 5 डिजिट में मिलेगा और ये आपको कहाँ पे मिलेगा, जो हमने अभी मतलब आउटलुक की ईमेल बनाई है। तो मैं वहाँ पे चले जाता हूँ। यहाँ पे ये देखिए इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ। जैसे मैं रिफ्रेश करता हूँ तो मेरे सामने वो कोड आ जाएगा जो कि Facebook ने हमें अभी भेजा है। तो आप चेक कर सकते हैं हमारे सामने वो कोड आ चुका है। हमने सिंपल क्या करना है, इसी कोड को कॉपी कर लेना है, ठीक है। इस कोड को कॉपी करने के बाद हमने वहाँ पे जाके पुट करना है। अगर आप ये कोड मतलब अपने पीसी में मंगवाना चाहते हैं तो पीसी में भी आपने वीपीएन लगाना है। वीपीएन लगाने के बाद आपने ए, मतलब पेड वीपीएन लगाना है पीसी में, तो उसके बाद आपको ये कोड हासिल हो जाएगा। तो ये कोड आपने यहाँ पे पुट कर देना है। जैसे ही पुट करेंगे आपने ओके करना है तो आपकी Facebook आईडी क्रिएट हो चुकी होगी। और उसके बाद सिंपल आपने अपनी फ़ोटो ऐड करनी है, अगर करना चाहे तो मैं इसको स्किप कर देता हूँ। उसके बाद आपने यहाँ पे इसको भी स्किप कर देना है। स्किप करने के बाद आपने क्या करना है, आपने सिंपल इसके होम पेज पे आ जाना है। जैसे कि अभी मैं आऊँगा, अभी तक आपकी ये आईडी वेरीफाइड नहीं होगी। वेरीफाइड करने के लिए आपने क्या करना है वो आगे देख लें। ये आईडी आपकी बन गई है। यहाँ पे ये देखिए आपको जितनी भी पोस्टें मिलेंगी यूएसए के लोगों की ही मिलेगी। इससे ये साबित होता है कि ये यूएसए रीजन की बनी है, लेकिन अभी इसकी लोकेशन कंफर्म नहीं की Facebook ने। तो इसकी लोकेशन कंफर्म करने के लिए आपने क्या करना है, सिंपल आपने थ्री डॉट पे जाना है। थ्री डॉट पे जाने के बाद आपने इसकी सेटिंग ओपन कर लेनी है। सेटिंग ओपन करने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे नीचे आपको एक और सेटिंग ऑप्शन आएगा। सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक लैंग्वेज एंड रीजन का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे मैं इसको हाईलाइट भी कर देता हूँ। ये देखें यहाँ पे आपको लैंग्वेज एंड रीजन का ऑप्शन आ रहा है, आपने इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे इसकी लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेनी है। तो लैंग्वेज आपने इंग्लिश रखनी है, यूनाइटेड स्टेट वाली, ठीक है। यहाँ पे लगाने के बाद अब आपकी लैंग्वेज कंफर्म हो चुकी है। उसके बाद यहाँ पे आपको लोकेशन एक्सेस की ऑप्शन आ रही है, आपने इसको ऑफ ही रखना है। अगर आप इसको ऑन करेंगे तो आपकी लोकेशन कंफर्म नहीं होगी। उसके बाद आपने क्या करना है, फिर बैक आना है। बैक आने के बाद आपने एक पोस्ट बनानी है। पोस्ट में आप कुछ भी लिख सकते हैं। मैं यहाँ पे सिंपल लिखूंगा हेलो Facebook या कुछ भी आप लिख दें। उसके बाद आपने क्या करना है, नीचे आपको ऐड लोकेशन का ऑप्शन नज़र आ रहा है, आपने ऐड लोकेशन पे क्लिक करना है और उसके बाद आपने इसको अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद आपने यहाँ पे यूएसए सर्च कर लेना है। जैसे आप यूएसए सर्च करेंगे आपके सामने काफ़ी सारी लोकेशन आ जाएंगी। यहाँ पे कोई एक लोकेशन आप इसको टैग कर दें। टैग करने के बाद आपने सिंपल इसको पोस्ट कर देनी है। जैसे ही आप इसको पोस्ट करेंगे तो आपकी ये पोस्ट डन हो जाएगी और आपकी पोस्ट के साथ यूएसए लिखा हुआ टैग आ जाएगा। अब ये काम आपने डेली करना है, मतलब डेली ऐसी पोस्टें करनी है जिसके अंदर आपने ऐसे पोस्ट बनानी है और उसके बाद लोकेशन टैग कर देनी है। इसके करने से आपकी लोकेशन Facebook एक से दो दिन के अंदर नहीं तो एक वीक के अंदर हंड्रेड परसेंट आपकी लोकेशन कंफर्म कर देगा, जो कि प्राइमरी लोकेशन होती है। वैसे तो ये आईडी Facebook की लोकेशन जो शो कर रही है वो यूएसए की शो कर रही है, लेकिन फिर भी आपने इसको कंफर्म करने के लिए ये काम करना है। और लास्ट में आपने एक ऐसा काम करना है, आपने अपने mobile की सेटिंग में आना है। mobile की सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आपने लोकेशन में आना है और लोकेशन आपने हमेशा इसको ऑफ ही रखना है। अगर आपने अपनी लोकेशन ऑन कर दी तो आपका mobile अपने ब्राउज़र को जो लोकेशन फ्राहम करेगा वो Pakistan की होगी, इंडिया की होगी या जहाँ पे आप एग्जैक्ट रह रहे होंगे वहाँ की शो करेगा और उसके बाद आपकी आईडी की जो लोकेशन है वो ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगी। तो याद रहे आपने ये सारा काम वीपीएन के अंदर ही करना है। वीपीएन कोई भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और आपके सामने ये सारा प्रोसेस हो रहा है तो एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।